ओम सिरी गनी सायनम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 सितंबर बुद्धुवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं कि किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा, और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप अपने सभी कार को बहुती बहतरिन तरीके से पूरा करेंगे जिससे आपकी छुपी हुई योगता वे प्रतीबा सब के सामने आएगी और मान सम्मान भी बढ़ेगा घर की शुक्षुवदा सम्मंदित वस्तों की खड़ीदारी में भी आज समय व्यतीत होगा आप अपने विश्वाश वेक कारे चमता द्वारा इस्तितियों को और अधिक भेतर बना पाने का प्रियास करेंगे और सफलता भी हांसिल करेंगे पैत्रिक प्रॉपर्टी सम्मंदित अगर कोई मामला रुका हुआ है तो आज उस पर ध्यान केंदरित करें सफलता के योग बन रहे हैं धार्मिक संस्था के प्रती तन और मन से सहयोग देना आपको खुशी प्रदान करेगा साथी समाज में भी मान सम्मान में वृद्धी होगी अगर प्रॉपर्टी खरीदने के लिए प्रियास रथें तो आज कदिन आपके लिए काफी सुब है आज उस पर अपना ध्यान केंदरित करें आज का दिन समाज सेवी संस्ताओं के साथ मदद में व्यतीत होगा तता धर्म कर्म संबंदित कारों में आपकी रूची अधिक रहेगी युवा वर्ग अपनी महनत के अनुरूप सुब परिणाम मिलने से तनाव मुक्त रहेंगे अपनी पिछली गलतियों से सीख कर आप अपने कारे सम्मंदित योजना में परिवर्त न लाएंगे जो भेतरीन शाबित होंगे भाई भेनों के साथ चल रहा कोई वाद आपसी समझबूद से आज हल हो जाएगा आज अधिक तरकाम मन मताबिक तरीके से संपन होते हुए आपको प्रतीत होंगे जिस से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात, खुसी और ताजगी प्रदान करेगी और आप अपने काम पर और अधिक एकागरता से ध्यान दे पाएंगे दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज वैवसाइक गतिविदियां पूर्ववती ही रहेंगी मैंटिनेंस संबंदित कारों पर खर्च बढ़ सकता है इसलिए अपने बजट का ध्यान अवश्चे रखें नोकरी पेशा वैक्तियों के लिए तरक्की संबंदित आज योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा परंतु अपने क्रोध और जल्दवादी वाले श्वबाब पर नियन तर्ण रखें आप किसी मुसीवत में पढ़ सकते हैं किसी महत्पपूर्ण व्यक्ति के साथ भी कोई कहा सुनी होने की आज आसंका है जिससे रिष्टे में कड़वरा हटाएगी दोस्तो साथी साथ दिखावे की बज़े से व्यर्थ की फिजूल खर्ची भी हो सकती है थोड़ा सावधान रहें विद्यारती अपनी पढ़ाई के परती लापरवई ना बढ़ती हैं किसी नजदी की रिष्टिदार के साथ मन मुटाव जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती है थोड़ी सी सावधानी रिष्टे को बिगाडने से बचा सकती है दोस्तो जन्दबाजी में कोई भी निर्णया अपना लें किसी प्रिकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आप पर लग सकता है किसी बहारी व्यक्ति की सलापर ध्यान ना देकर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही कारे करें कुछ कारे समय पर पूरा ना होने के कारण आज तनाव रह सकता है इसलिए अपने उपर काम का अधिक बोज ना लें बहतर होगा कि सबसे पहले महत्बपूर्ण काम निम्टा लें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तो परिवारिक वातावरण आज खुस नुमा रहेगा साथ ही बड़े बुजुर्गों का आशिरवाद वे इश्ने परिवार पर बना रहेगा पती पतिनी के बीच किसी परिवारिक मुद्दे को लेकर कहा सुनी हो सकती है परंतु जरासी समस्दारी से वातावरण पुने सहज हो जाएगा घर परिवार तथा वेपार संबंदित सवी कारों में जीवन साथी का भरपूर शयोग रहेगा और आपसे भावनात्मक संबंद भी मजबूत होंगे परिवार के साथ मनोरंजन वे डिनर के लिए जाना यादगार पलों में सामिल होगा पती पतिनी के संबंदों में नजदी की आएंगी किसी प्रिये मित्र से मुलाकात पुरानी यादों को ताजा करेगी दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो नवीन कार्रे संबंदित आपने जो योजना बनाई हैं उस पर एकागरचित होकर काम करें आमंदनी में आज वरद्धी होगी तथा आएके नए स्रोत खुलेंगे नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों के लिए भी परस्तियां आज काफी अनुकूल हैं वेवसाइक गतिविदियां पूर्ववत ही रहेंगी मेंटिनेन संबंदित कारों पर खर्च बढ़ सकता है इसलिए अपने बजट का आप ध्यान अवश्य रखें नोकरी पेशा व्यक्तिय के लिए तरक्की संबंदित आज योग बन रहे हैं ने प्रवाबसाली संपर्क बनेंगे वेपार से संबंदित अधिक से अधिक प्रचार करें वर्तमान परस्तितियां आज आपके पक्ष में हैं आपके सभी काम आज सफल तापूरुबक पूर्ण संपन होंगे मार्केटि ही लाब की प्राप्ति होगी सरकारी शेवा में कारेकरत व्यक्तियों को अपने बहतरिन परिणाम देने से उपलब्दी प्राप्त होगी अपनी कारेच्छमता और महनत पर ही विश्वास रखें किसी के हस्तशेप से आपकी योजनायवे कारें बिगड सकते हैं वैसे तो व हो सकती है इसलिए अपनी कारेच्छनाली को गुप्त तरीके से रखें आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भर पूर्शात देंगे दोस्तो आज आपका स्वास्त ठीक रहेगा, आज कोई भी स्वास्त सम्टित समस्या आपको प्रिशान नहीं करेगी साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक नारियल लें या दोस्तो इसके बाद आप इसे एक नारियल को कुछ दक्षणा के साथ मंदिर में जाकर भगवान श्री गनेश जी को करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल लगी हैं समस्त परिशाने उकंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फुलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्रेबहुत यासानी से बंते चले जाएगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का शिरबाद आपको प् और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद